नवी मुंबई नेटवर्ग निरुल सिक्टे 666 अपना बाजार मार्केट की करीब दिन दहाडे तिरपन वर्षे बांध काम विवसाई सावजी भाई मंजेरी के हत्या के मामले में नवी मुंबई पुलिस ने हत्या की गुद्धी को सुलजाते वे 28 वर्षे मेहेक नारिया और 3 सुपारी किलर समेथ कुल 4 आरोपियों को गिरफतार करने में बड़ी काम्याबी हासिल की है इसे के जानकारी नवी मुंबई पुलिसायुक्त मिलिन भारंबे ने पत्रकार परिशद में दी उन्होंने बताया कि इस अती समवेदन चील घटना को देखते हुए परिमंडल एक के पुलिस उपायुक्त और अप्राज शाखा के पुलिस उपायुक्त के ने थ्रतु में विभिन टीमों का गठन किया गया और तकनीकी विशलेशन और CCTV फूटेज का निरिक्षन कर हत्य मामले में इस्तेमाल बाइक का पता किया और इस मामले में 18 मार्च को 25 लाख रुपे की हत्या की सुपारी देने वाले आरोपी मेहेक नारिया को गिरफतार कर उसे कोट में पेश कर उसे 24 मार्च तक के लिए अनवे को गुजरात के गाउं में बच्चु भाई धना पठनी की हत्या की थी वहीं अक्टूबर नवंबर 2022 में व्रितक बच्चु भाई पठनी के रिष्टिदारों के साथ उसने बीच चौक में मार्पीट की घटना को अंजाम भी दिया था और इसे का बदला लेने के ल अविंबे पुलिस ने तीन शाप शूटर समेथ कुल चार लोगों को गिरफतार किया है उनमें शामिल है 28 वर्ष मेहिक नारिया 18 वर्ष कौशलय यादव 24 वर्ष गौरव कुमार यादव 23 वर्ष सोनु कुमार यादव फिलहाल आरोपियों पर IPC की धारा 302 भारती हत्यार कानून की धारा 35-25-27 और सह महरास्ट्र पुलिस कानून की धारा 37-135 के तहत मामना दर्स किया गया है इसी पूरी घटना की अधिक जानकारी पुलिस सायुक्त मिलिन भारंबे ने पत्रकारों को दी 15 मार्च को नवी मुंबई नेरूर के एरिया में एक व्यावसाई की हत्या हुई थी गोली दाग कर हत्या हुई थी उसकी समवेदन शीलता और इंपॉर्टन्स को ध्यान में रखते हुए DCP जोन वन और DCP क्राइम की मल्टिपल टीम्स इमिडियेटली इन्वेस्टिकेशन में जुड़ गई थी इसके वेविद पहलू की तरफ चानबीन शुरू हो गई थी और विदिन फॉर्टी एट आवर्स इन टीम्स ने इसका पूरा क्राइम का रिकंस्ट्रक्शन कर लिया था इसमें ऐसे पता चला था कि ये जो मुरुतक है ये इसको मारने का इनका मूल कारण जो है ये इनकी ओरिजिनल गाव कच्छ गुजरात में का जो इनका गाव है वहाँ का है वहाँ पर इस मुरुतक ने 1998 में एक बंदे का मर्डर किया था उस बंदे के जो रिलेटिव्स है उन्होंने इस हट्या को अंजाम दिया एक सुपारी देकर जिसमें की शूटर्स तीन शूटर्स को पचिस लाग की अप्रोक्सिमेटली सुपारी दी गई थी और ये तीन शूटर्स को भी अरेस्ट कर लिया है बिहार राज्ये के एक जिले में से सो बेसिकली सुपारी देने वाले और जिन्होंने एक्चुली शूटिंग एक्जिक्यूट किया है उन सभी को नवीम्बई पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है